हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता सहावी यानी छठी का लेसन नंबर दो Majha Anubhav, इसका Question answers देख लेंगे। ये लेसन हम पढ़ चुके हैं। तो प्रश्न एक, का ते लिहा यानी गिव रीज़न। अ, रीमाने आनंदाने उड्या मारल्या। रीमा ने खुशी में कुदी क्यों मारी? उत्तर, मामाच्या गावाला जायला मिळत होते म्हणून रीमाने आनंदाने उड्या मारल्या। मामा के गांव में जाने को मिल रहा था इसलिए रीमा ने खुशी में कुदी मारी। आ, मुलाने बाळाला मांडीवर घेतले। बच्चे ने उस छोटे बच्चे को अपने गोद में क्यों लिया? उत्तर, बाळ मुलाकडे पाहून खुदकन हसले म्हणून मुलाने बाळाला मांडीवर घेतले। वो छोटा बच्चा उस बच्चे को देखकर हंसा इसलिए वो बच्चे ने उसको अपने मांडी पर ले लिया। ई, मुलाचे मन आनंदाने थुई थुई नाचू लागले। बच्चे के मन खुशी से थुई थुई नाचने लगा। उत्तर, सायंकाळच्या वेळी पक्ष्यांची किलबिल, शेतात चरणाऱ्या गायींचे हंबरणे, बकऱ्यांचे बेबे, पिकांचे डुलणे हे वातावरण पाहून मुलाचे मन आनंदाने थुई थुई नाचू लागले। यानी वो बच्चा जब मामा के गांव में जा रहा था तो शाम के वक्त में मामा के गांव में इतना अच्छा वातावरण था, वो सब चीज़ें देखकर उसका मन खुशी से नाचने लगा था। ई, मुलांना गहिवरून आले। बच्चों को रोने के जैसा क्यों हुआ, मन क्यों भर आ गया उनका? उत्तर, आईने मुलांना जवळ घेतले, आजीने मुलांना जवळ घेतले, मुलांच्या डोक्यावरून तोंडावरून हात फिरवला। तिच्या हाताचा स्पर्श खूप प्रेमळ होता म्हणून मुलांना गहिवरून आले। यानी आजी, बच्चे लोग को आजी ने अपने करीब लिया और वो लोग के सर पे, चेहरे पे हाथ फिराया। उनका जो हाथ का स्पर्श था वो बहुत प्यार भरा था, इसलिए बच्चों को, बच्चों का मन भर के आ गया, उनको रोने जैसा हुआ। प्रश्न दोन, सुट्टी कधी संपली ते आम्हाला समजलेच नाही असे मुलाला का वाटले? तुमच्या शब्दांत लिहा। छुट्टी कैसे ख़त्म हो गई ये बच्चे को समझा ही नहीं, ऐसा उसको क्यों लग रहा है, अपने शब्द में लिखो। उत्तर, मामाच्या गावी मुलांनी नुसती धमाल केली। विहिरीवर पोहायला गेले, शेतात बागडले, आंब्याच्या झाडावर चढून कैऱ्या व पाडाचा आंबा खाल्ला, बैलगाडीतून मामाबरोबर शेतात व आमराईत फिरले, रोज मजाच मजा केली, म्हणून सुट्टी कधी संपली ते आम्हाला समजलेच नाही असे मुलाला वाटले। यानी बच्चों ने गांव में इतना मज़ा किया, ये सारी चीज़ें की, तो इसके लिए वो लोग छुट्टी कैसे ख़त्म हुई उनको समझा ही नहीं। प्रश्न तीन, वाचा सांगा लिहा। नादमय शब्द, उदाहरण छुम छुम झुक झुक। तो ऐसे नादमय शब्द जिसमें एक ही वर्ड दो बार रिपीट हो रहा है, ये और कौन से आए हैं? लुक लुक, खड़खड़, भूर भूर, फड़फड़, ये उसका आंसर है।
प्रश्न चार, खालील शब्दांचे समानार्थी शब्द लिहा, यानी गिव मीनिंग्स। अ वारा पवन, तोंड मुख, रस्ता वाट, आई माता, शेत शिवार, ये उनके मीनिंग्स है। प्रश्न पाँच, जोड्या जुड़वा, match the column, match the following, अ गट ब गट। तो हमने यहाँ इसको सही आंसर लिख दिया है इसके सामने। आगगाडी झुक झुक, पैंजन छुम छुम, घुंगरमाळा खुड़खुड़, बैलगाड़ी खड़खड़, पानी खड़खड़। ये पानी का खड़खड़ में ये ड अलग है, दो दो राउंड वाला ड है। तो ये इसके आंसर से, ये सही आंसर हमने सामने सामने लिख दिए हैं। प्रश्न छठा, गाईचे हंबरणे तसे खालील पशु पक्ष्यांचे आवाज दर्शक शब्द लिहा। अब ये सहावा प्रश्न क्या है, गाय के आवाज़ को हंबरने ऐसा बोलते हैं, तो ये बाकी पशु पक्षी के आवाज़ को क्या बोलते हैं मराठी में, वो लिखना है। तो बकरी बेबे, वाघ डरकाळी, बेडूक डराव डराव, कुत्रा भू भू, मांजर म्याव म्याव, मोर केकावली, ये इनकी आवाज़ को कहा जाता है। प्रश्न सात, खालील वाक्प्रचारांचा वाक्यांत उपयोग करा। ये जो वर्ड्स दिए हैं इसको अपने सेंटेंसेस में यूज़ करो। अ खुदकन हसणे, आईला पाहून बाळ खुदकन हसला। आ गाढ झोपणे, थकल्यामुळे बाळ गाढ झोपला। कडकडून भेटणे, सुट्टीत घरी आलेला भाऊ मला कडकडून भेटला। टुकू टुकू पाहणे, बाळ खिडकीतून बाहेर टुकू टुकू पाहत होता। आनंदाने थुई थुई नाचणे, पाऊस येताच मुले आनंदाने थुई थुई नाचू लागले। गहिवरून येणे, मुलगा फार वर्षानंतर घरी आला तर त्याच्या आईला गहिवरून आले। तो ये इसके आंसर्स थे। प्रश्न आठ, बाजार हाट यासारखे आणखी काही जोड शब्द लिहा। बाजार हाट के जैसे और भी जोड़ शब्द लिखो। उत्तर, पाने फुले, कामधंदा, फेरफटका, जागोजागी, ये इसके जैसे वर्ड्स है, और भी आप ढूंढ के लिख सकते हैं। प्रश्न नाईन, तुम्ही एखादे चांगले काम केले आहे त्या प्रसंगाचे अनुभव लेखन करा। यानी अगर तुमने कोई एक अच्छा काम किया है तो उसका कुछ अनुभव बताओ, जैसा लेखक ने अपना अनुभव बताया है ऐसे छोटे से चार पांच सेंटेंस में सेंस में अपना अनुभव एक्सपीरियंस बताओ। तो हमने ये लिखा है, आप और भी आपने कुछ किया होगा तो आप लिख सकते हैं। उत्तर, एकदा मी रस्त्यात जात होतो, एक अंध व्यक्ती रस्ता ओलांडण्याचा प्रयत्न करत होते। मी त्यांचा हात धरून त्यांना रस्ता ओलांडून दिले। त्यांनी माझे आभार मानले आणि मला आशीर्वाद दिला। मला खूप आनंद झाला। तो आप लोग और भी कुछ आपने किया होगा अच्छा काम तो वो लिख सकते हैं।
प्रश्न दहा, तुमच्या घरातील व्यक्तींबरोबर सुट्टीच्या दिवशी तुम्ही कशी मजा करता ते लिहा. अपने घर वालों के साथ छुट्टी के दिन आप लोग कैसा मजा करते हैं वो लिखो. उत्तर, सुट्टीच्या दिवशी आई छान छान जेवण करते. जेवण करून आम्ही वेगवेगळे खेळ खेळतात. संध्याकाळी आम्ही फिरायला जातात. कधी बागेत तर कधी समुद्र तटावर जातात. तिथे पाणीपुरी, आईस्क्रीम खातो आणि खूप मजा करतो. तो ये हमने लिखा है, आप जो आप करते हो वो लिख सकते हो. जो भी आप जैसे भी करते हो, मज़ा करते हो छुट्टी के दिन, वो आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हो. प्रश्न अकरावा, खालील शब्दांसारखे दोन दोन शब्द लिहा. ये जो वर्ड्स दिए हैं इससे मिलते जुलते वर्ड लिखना है दो. सडसड, हडहड, फडफड, भुरभुर, फुरफुर, कुरकुर, लुकलुक, खुटखुट, टुकटुक, खडखड, तड़तड़, फड़फड़. ये इससे मिलते जुलते वर्ड्स थे. प्रश्न तेरावा, खालील शब्द आपण कधी वापरतो? ये वर्ड्स हम लोग कब यूज़ करते हैं? कृपया, कृपया यानी प्लीज़, तो ये कब यूज़ करते हैं? विनंती करण्यासाठी वापरतो, यानी किसी को कुछ रिक्वेस्ट करना है उस वक्त यूज़ करते हैं. माफ करा, माफ़ी मागण्यासाठी वापरतो, यानी सॉरी हम लोग कब बोलते हैं? जब किसी से माफ़ी मांगना है, तो उसको क्या बोलते हैं मराठी में? माफ करा. आभारी आहे, आभार व्यक्त करण्यासाठी वापरतो, यानी थैंक यू. अभी ये लास्ट में दो चीज़ दी हुई है. आपण एका वस्तूबद्दल बोलू लागलो की त्यास एकवचन म्हणतो आणि अनेकांबद्दल बोलू लागलो की त्यास अनेक वचन म्हणतो. उदाहरण, एक झाड अनेक झाडे, यानी ये क्या है? सिंगुलर और प्लूरल. कोई एक चीज़ होगी तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? झाड़. और वही बहुत सारे हो जाएंगे तो क्या बोलेंगे? बहुत सारे, तो मराठी में उसको बोलेंगे झाडे. तो खालील शब्दांच्या जोड्या वाचा व समजून घ्या. तो ऐसे ही बहुत सारे चीज़ों का एक वचन और अनेक वचन दिया है, उसको हमको रीड करके समझना है. तो देखते हैं क्या क्या दिया है. पहला छत्री, एक वचन छत्री, तो अनेक वचन छत्र्या. डोळा डोळे, पाटी पाट्या, अंगठी अंगठ्या, बांगडी बांगड्या, पुस्तक पुस्तके. तो मराठी में ऐसे अनेक वचन होते हैं. अभी लास्ट क्या है? खालील वाक्यांतील नामांना अधोरेखित करा, यानी जो सेंटेंसेस दिए हुए हैं इसमें नाउन को अंडरलाइन अंडरलाइन करना है. नाम यानी नाउन, इंग्लिश में नाउन. तो ये ग्रामर का है, इसमें जिस जिस चीज़ का नाम आया है उसको अंडरलाइन करना है. तो अ बाबांचा सदरा उसवला, तो बाबा और सदरा इसको अंडरलाइन करेंगे. सुमनने गुलाबाचे रोपटे लावले, तो सुमन गुलाब रोपटे ये तीनों नाउन है. पाकिटात पैसे नव्हते, तो पाकिट और पैसे ये नाम है. मुले बागेत खेळत होती, तो मुले और बागेत ये नाम है. समोरून बैल येत होता, तो बैल ये नाम है. सरिता व फरीदा चांगल्या मैत्रिणी आहेत, तो सरिता फरीदा और मैत्रिणी ये नाम है. पंकजने परीक्षेत पहिला नंबर मिळवला, तो पंकज परीक्षा नंबर ये नाउन है. तो इन सबको अंडरलाइन कर देना है. तो यहाँ इसका Question answers ख़त्म हो गया.